नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस video में आ, हम डिस्कस करेंगे अपकमिंग dividend paying company. जिस कंपनी के बारे में मैं आपको अभी बताने वाला हूँ वो कंपनी डिविडेंड के मामले में तो अपने सेक्टर में टॉप है, plus long term investment point of view से भी ये कंपनी अच्छी मानी जाती है। लॉन्ग टर्म के लिए भी ये कंपनी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इस कंपनी में, और डिविडेंड में ये कंपनी अपने सेक्टर में टॉप डिविडेंड पे करती है। ओके, आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कंपनी के आ, कुछ बेसिक फंडामेंटल्स जो है मैंने मेरी स्क्रीन पे मेंशन किए आपके सामने। Current price is less than the intrinsic value, मतलब कंपनी की जो अभी जो करंट मार्केट प्राइस है, करंट प्राइस है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से भी कम है। कंपनी जो है जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो एफडी से बहुत ज़्यादा देती है। R O U stock has been generating the better return on equity than F D, मतलब एफडी से ज़्यादा ये कंपनी आपको इक्विटी में ज़्यादा प्रॉफिट देती है। डिविडेंड रिटर्न, जैसे मैंने बोला अभी आप थोड़ी देर पहले आपको कि जो कम, ये जो कंपनी है मैं आपको बताने वाला हूँ, कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड पे करती है। Entry point, good time to consider as stock is not in overbought zone. जो स्टॉक है अभी उसकी जो प्राइस है अभी कम है, उसको अपन लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि इसका अभी अच्छा एंट्री पॉइंट है। कंपनी के ऊपर कोई भी रेड फ्लैग अभी नहीं है, कोई A S M G S M red flag नहीं है। जैसे A S M G S M red flag मतलब इसको बोल सकते हैं कंपनी के ऊपर कुछ सेबी का कुछ रेगुलेशन या फिर सेबी का कुछ रेड फ्लैग नहीं है। इसके बारे में मेरा सेपरेट video है, A S M G S M क्या होता है, आप वो वॉच लिस्ट में देख लेना, या फिर मैं उसको इसमें डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ए एस एम और जी एस एम क्या होता है। तो ओके, अभी यहाँ पे हम फंडामेंटल्स देख रहे हैं, हम उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे तो की मैट्रिक जो है ये भी फंडामेंटल डिटेल्स ही है। इसमें आप पी रेशियो देखिए, कंपनी का जो पी रेशियो अभी वो चार है, मतलब कंपनी अभी जो है वो ओवरबॉट जोन में नहीं है। ओके, बीस से नीचे जो पी है वो अच्छा माना जाता है। कंपनी का पी रेशियो जो अभी फ़िलहाल चार है। dividend यील्ड देखिए आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, डिविडेंड यील्ड जो है कंपनी का सत्रह परसेंट है। ये सत्रह परसेंट मतलब बहुत ज़्यादा डिविडेंड यील्ड हो गया, मतलब आपको बहुत ज़्यादा डिविडेंड मिलता है। डिविडेंड यील्ड के ऊपर भी मेरा एक सेपरेट video है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप देख लेना, उसमें आपको डिविडेंड यील्ड का मीनिंग क्या है वो उसमें पता चल जाएगा। ओके, अभी हम देखते हैं नेक्स्ट कंपनी का। आ, आ, अभी मेरे अलावा जो है मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे अलावा और सत्तर परसेंट एनालिस्ट जो है ये मानते हैं कि ये कंपनी में इन्वेस्ट करने का अभी सही टाइम है। ओके, और जो डिविडेंड पे कर रही कंपनी, वो कंपनी जो डिविडेंड दे रही है वो दो रुपये चालीस पैसा पर शेयर डिविडेंड पे कर रही है। दो रुपये चालीस पैसा, दो रुपये चालीस पैसा अभी आपको दिखने में कम दिख रहा होगा, लेकिन कंपनी के शेयर की प्राइस में आपको बताऊंगा ना, उसके कंपैरिजन में दो रुपये चालीस पैसा बहुत ज़्यादा डिविडेंड, जो डिविडेंड पे कर रही है वो बहुत ज़्यादा है। ओके, इसकी एक्स डेट के बारे में बताता हूँ। एक्स डेट जो जो है आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ग्यारह अगस्त दो हज़ार मतलब आपको ये शेयर 10 तारीख को, 10 अगस्त को आपके डीमैट अकाउंट में होना चाहिए। इसकी एक्स डेट 11 है, मतलब 10 तारीख को आपके डीमैट अकाउंट में शेयर रिफ्लेक्ट होना चाहिए। 10 और 11 दोनों तारीख को आप ये शेयर रखिए। ओके, इस कंपनी का मैं आपको अभी नाम बताता हूँ और इसके भी करंट प्राइस बताता हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये दो रुपये चालीस पैसा जो डिविडेंड दे रही है ये कम है या ज़्यादा है। कंपनी का नाम है दोस्तों इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। ओके, आप इस फ्राइडे का इसका परफॉर्मेंस का चार्ट मैंने आपके सामने रखा है। ये फ्राइडे को इस कंपनी ने लगभग डेढ़ परसेंट का रिटर्न दिया है। ओके, और इसकी अभी करंट मार्केट प्राइस जो है वो seventy two point ninety five पैसा लास्ट ट्रेडेड प्राइस है। ओके, मतलब seventy three rupees, seventy two point ninety five पैसा, मतलब सेवेंटी थ्री रुपीज़ अपन इसकी प्राइस बोल सकते हैं। उसके कंपेरिजन में आप देखेंगे तो दो रुपये चालीस पैसा जो डिविडेंड दे रही कंपनी वो बहुत ज़्यादा है। ओके, तो ये स्टॉक को हम अभी कंसिडर कर सकते हैं long term investment as well as dividend point of view से आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। ओके, इंडियन ऑयल कंपनी जो है वो अपने सेक्टर के ऑयल एंड गैस सेक्टर की टॉप की कंपनी मानी जाती है। Indian Oil Corporation Limited has engaged in refining business. The company's segments include the sale of petroleum products, sale of petrochemicals and other business. हाल ही में ये कंपनी अभी पेट्रोलियम बिजनेस के साथ साथ रिन्यूएबल एनर्जी में भी उसका बिजनेस चालू कर रही है। ऐसी न्यूज़ है कि ये कंपनी उसका जो बिजनेस है अभी वो एक्सपांड कर रही है और अभी रिन्यूएबल एनर्जी को बहुत अच्छी डिमांड है। तो मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा कि ये शेयर को, ये कंपनी के शेयर्स आप, आपके पास अच्छा कैप, अच्छा खासा कैपिटल होगा तो long term point of view से आप ले सकते हैं। और, और डिविडेंड पॉइंट ऑफ व्यू से लेना है तो आप 10 तारीख और 11 तारीख तक इस स्टॉक को होल्ड कर लीजिए। ओके, आपको अगर ये video अच्छा लगता है तो डेफिनेटली आप video को शेयर कीजिए, जो आपके फ्रेंड्स है, रिलेटिव्स है, दोस्त है और कोई आपके आस पड़ोसी है, सबके साथ video शेयर कीजिए और सबको इस video के बारे में बताइए। आपको और कोई टॉपिक के ऊपर video चाहिए तो मुझे कमेंट्स में बताइए, मैं डेफिनेटली अच्छा video बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you so much.